हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करूंगा बेंडिंग ऑफ लाइट। लाइट कैसे बेंड करती है जब एक mediums से दूसरे mediums में ट्रेवल करती है। और ये है PhET simulation जिसके थ्रू मैं आपको डिमॉन्स्ट्रेट करूंगा बेंडिंग ऑफ लाइट। ये एक सोर्स है, राइट, तो आप देख सकते हैं ये सोर्स का स्विच ऑन ऑफ। अगर मुझको इसको मूव करना है तो मैं इस साइड से, बैक साइड से यहाँ इसको क्लिक करके इसको ऐसे मूव करा सकता हूँ। यहाँ एक ऑप्शन है रे का और एक ऑप्शन है वेव का। अगर मैं वेव का ऑप्शन यूज करूँगा तो मुझको वेव इस फॉर्म में मिलेगी, अगर मैं रे का ऑप्शन करूँगा तो लाइट मुझको ऐसे मिलेगी, राइट। ये आपके इस तरीके से डी है तो आप इनको यूज कर सकते हैं। ये इंटेंसिटी मेजर करने के लिए है। यहाँ जो फर्स्ट मटेरियल है वो ये जो लाइन डिवाइड, लाइन यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये लाइन एक्चुअली डिवाइड करती है दो mediums को, ये फर्स्ट mediums और ये सेकंड mediums. तो फर्स्ट mediums में अभी air है, तो यहाँ अगर मैं glass करता हूँ, यहाँ ऑप्शन भी अवेलेबल है air water glass, तो मैं यहाँ glass करता हूँ और इस mediums में मैं air करता हूँ, राइट। ये क्या, ये लाइट रे तो सेम mediums के अंदर रिफ्लेक्ट हो गया है। तो इसको मूव करा के देखते हैं क्या कुछ रिजल्ट आएगा। ओ, अभी ये, हाँ, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आप देख पा रहे हैं कि जब मैं इससे इस एंगल तक या इस एंगल से नीचे इंसिडेंट कराता हूँ, इंसिडेंट ये नॉर्मल है और इसके बीच का ये जो एंगल होगा वो इंसिडेंट एंगल है। अगर मैं इंसिडेंट एंगल को अभी इंक्रीज करता हूँ तो ये जो लाइट रे है ये सेम mediums के अंदर अभी रिफ्लेक्ट हो रही है और अभी ये इंटरफेस के थ्रू अब ये सेम mediums के अंदर, राइट, थोड़ा और अभी इस पॉइंट तक भी ये सेम mediums में रिफ्लेक्ट हुआ है। हाँ, इस पर्टिकुलर एंगल पे क्या हुआ, कुछ पार्ट उसका ट्रांसमिट हो चुका है इनटू the second medium जो कि air है। तो अब यहाँ जो अवेलेबल इंटेंसिटी है, जितनी इंटेंसिटी यहाँ थी वो नहीं है, अब वो टू पार्ट्स में डिवाइड हो गई है। थोड़ा सा और मूव करके देखें, ये अब यहाँ इंटेंसिटी ज़्यादा है, इधर कम है, राइट। और करते हैं तो यहाँ पे अब इंटेंसिटी बढ़ती जा रही है। अब इस चीज को हम कैसे देखें, राइट। पहले हम देखते हैं इंटेंसिटी कि अब कितनी है इस पॉइंट पर। उसके लिए इसको हम इसके सामने रख देंगे, 100% इंटेंसिटी अवेलेबल है। अभी भी यहाँ चेक कर सकते हैं क्योंकि सिंगल लाइट रे है तो 100% ही है, राइट। अब देखते हैं कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पर यहाँ इंटेंसिटी कितनी है, 59%, अप्रोक्सीमेटली 60।
और यहाँ 40%, राइट। तो अप्रोक्सीमेटली तो आप ये अब जजमेंट कर सकते हैं कि 60% जो लाइट है वो इधर आई है, 40% इधर आई है, और थोड़ा सा और इंक्रीज करते हैं तो अब 73% इधर है और इधर कम हो चुका है। और मैं अगर इस साइड में लेके जाऊंगा तो ये और यहाँ इंटेंसिटी बिल्कुल कम हो चुकी है और इधर मैक्सिमम है। तो एक कंसेप्ट यहाँ पर आपको पता लग रहा है कि जो total internal reflection है वो कैसे संभव है कि अभी ये जो आप देख रहे हैं इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ है, ये medium क्या है, glass है और ये बाउंड्री है, तो ये इंटरफेस है ऑफ air and जो आपका glass है। Air का refractive index 1 है और glass का refractive index 1.5 है। तो यहाँ जो लाइट रे है वो सेम medium के अंदर ही जो है वो रिफ्लेक्ट हुई है, और इसके बाद इसको बोलते हैं ट्रांसमिशन, राइट, क्योंकि यहाँ ये जो है अभी ये इंसिडेंट एंगल आप देख रहे हैं नॉर्मल के साथ में, और ये यहाँ पर रिफ्रैक्टेड एंगल है। तो लाइट रे जो है denser medium से जब रेयर medium में जाएगी तो नॉर्मल से दूर होगी, तो अभी यहाँ ये नॉर्मल से दूर हो चुकी है, राइट। ये अभी यहाँ एंगल जो है वो उतना एंगल नहीं, ये एंगल बड़ा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हुआ वो ज़्यादा है। इसकी वजह यहाँ का refractive index है कि वो refractive index जो है यहाँ कम है, यहाँ ज़्यादा है, यहाँ 1.5 है और यहाँ 1 है, तो air का, राइट। अगर मैं यहाँ water रख दूंगा तो फिर क्या होगा, अब ये water रख दिया है तो अभी भी कुछ अमाउंट जो है उसका पार्शियली रिफ्लेक्ट हुआ है, और सेम medium में अभी इस जगह आप देख पा रहे हैं कि इस पर्टिकुलर एंगल पे जो है अभी ये इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ है। और जबकि पहले केस में जब air थी तो और इस पॉइंट पे हुआ था, एंगल और इसका कम हो जाता है यहाँ इस पर्टिकुलर एंगल के आसपास तक। तो अगर एंगल इस टी से नापे लें, ये इस तरीके से ये सेट कर लेते हैं 0 पे, अप्रोक्सीमेटली 0 ही है, राइट। तो ये लाइन अब स्ट्रेट आ चुकी है। तो अब ये एंगल कितना है, 0, 30, 35, 36, 37 और अभी ये 30, 35 और ये 40, 40 के आसपास, यहाँ 50 होगा और ये 60, 30, 40, 41। तो 40 डिग्री के आसपास जो है वो इंटरनल रिफ्लेक्शन मिलता है। अगर 40 से कम जाएंगे यहाँ राइट। तो 40 या 40 से कम है तो वो फिर इंटरनल रिफ्लेक्शन नहीं है। लेकिन अब अगर दूसरा मीडियम जैसे अभी यूज किया था glass करते हैं, लेकिन अभी glass glass दोनों सेम हो गया है तो सेम ही मीडियम हो गया। अभी हम यहाँ करते हैं water, तो water का जो refractive index है वो कम है, 1.3 है, इसका है 1.5। तो अभी भी कुछ अमाउंट जो है लाइट की रिफ्लेक्ट हुई है और कुछ जो है लार्ज परसेंटेज जो है वो रिफ्लेक्ट हुआ है। तो वो कौन सा एंगल होगा जिस एंगल पर ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्ट करेगा। तो अभी ये एंगल आप देख रहे हैं कि मैं बढ़ाता जा रहा हूँ और अभी इस पर्टिकुलर एंगल के आसपास 62 या 63 जो है उस पर total internal reflection हुआ है, मतलब सेम है मीडियम के, अगर दूसरा मीडियम यहाँ water है उस केस के अंदर, राइट। तो ये था बेंडिंग ऑफ the light और इसको आप इस वे में मेजर कर सकते हैं। किसी भी मीडियम के अंदर एक लाइट रे जो है रिफ्लेक्ट कर सकती है, उसका रिफ्लेक्शन हो सकता है, राइट, प्रोवाइडेड कि जो ये आपके refractive index of the medium है इनका वेरिएशन हो। तो यहाँ इसका refractive index ज़्यादा था, इसका कम था, तो ये सेम मीडियम के अंदर ही आपका रिफ्लेक्ट हुई है। और इस प्रिंसिपल को हम कहाँ यूज करते हैं, जो प्रिंसिपल है आपका ऑप्टिकल फाइबर के लिए, राइट। तो वहाँ total internal reflection का कंसेप्ट हम यूज करते हैं, तो वो ये इस वे में आप समझ सकते हैं। So thanks for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करिए, शेयर करिए, क्वेश्चन पूछिए, डिस्कस करिए।